बड़ी आज अपन एग्रीकल्चर के मोस्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे जो Jet ICAR BHU exam के लिए बहुत मोस्ट है और agriculture supervisor के लिए भी बहुत मोस्ट है। ये क्वेश्चन वो पढ़ेंगे जो एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, मतलब एग्जाम में बार बार आते रहते हैं, वो क्वेश्चन अपन इस वीडियो में पढ़ेंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और आप नोटबुक लेके नहीं बैठे तो नोटबुक लेके जरूर बैठिएगा ताकि आप साथ के साथ उन क्वेश्चनों को लिख लेंगे तो साथ के साथ याद हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा पशु प्लेग उन्मूलन कब घोषित किया गया था? ये agriculture supervisor 2013 में क्वेश्चन आया हुआ है। तो ऑप्शन है 8 अगस्त 2011, 8 अगस्त 2010, 8 अगस्त 2009, 8 अगस्त 2008। तो राइट आंसर होगा 8 अगस्त 2008 को पशु प्लेग उन्मूलन घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुक्कुट की जो रानीखेत व्याधि है वो किसके द्वारा होती है? ये agriculture supervisor 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है जीवाणु द्वारा, विषाणु द्वारा, फफूंद द्वारा, एक कण जीव द्वारा। तो इसमें राइट आंसर होगा विषाणु द्वारा। जो कुक्कुट में मतलब मुर्गियों में जो रानीखेत डिजीज होती है वो विषाणु वायरस द्वारा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुर्गियों में पाउल पॉक्स व्याधि से बचाव हेतु टीकाकरण की सही उम्र क्या है? ये agriculture supervisor 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन है 12 से 14 सप्ताह, 8 से 10 सप्ताह, 4 से 6 सप्ताह या 2 से 4 सप्ताह। जो मुर्गियों में पाउल पॉक्स व्याधि से बचाव के लिए जो टीका लगवाना चाहिए वो 2 से 4 वीक में लगवाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो पशुओं में एंथ्रेक्स रोग का जो मेन सिम्टम्स क्या है? ये agriculture supervisor 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। अब ये एंथ्रेक्स रोग के जो लक्षण है वो है, ऑप्शन है खांसी, गर्भपात, आकस्मिक मृत्यु या लाल श्रवण। जो एंथ्रेक्स रोग हो जाता है पशु में तो वो अचानक उनकी मृत्यु हो जाती है। तो इसमें राइट आंसर होगा सी, आकस्मिक मृत्यु, क्योंकि पशु के ये रोग हो जाता है तो वो अचानक ही मर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो खुरपका और मुंहपका रोग है वो किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन है जीवाणु द्वारा, परजीवी द्वारा, कवक द्वारा या विषाणु द्वारा। तो इसमें राइट आंसर होगा विषाणु द्वारा, मतलब वायरस द्वारा जो पशुओं में खुरपका और मुंहपका रोग होता है वो विषाणु द्वारा होता है। इसमें खुरपका मतलब वो पशुओं के खुर पक जाते हैं, उस डिजीज को खुरपका कहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाएगा ताकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुर्गी में चेचक रोग का कारण क्या है? ऑप्शन है जीवाणु, विषाणु, कवक व परजीवी। ये एग्रीकल्चर 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो जो चेचक रोग का कारण है वो है विषाणु द्वारा चेचक रोग होता है मुर्गियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पशु में जो गलघोट रोग का कारण क्या है? ऑप्शन है Bacillus anthracis, Mycobacterium bovis, Salmonella typhi, Pasteurella multocida.
जो इसमें राइट आंसर होगा वो पास्चुरेला माल्टोसिडा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल प्रदूषण से होने वाला डिजीज कौन सा है? ये Agriculture supervisor 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है कि जल प्रदूषण से कौन सा रोग होता है। ऑप्शन है खुरपका, मुंहपका या एंथ्रेक्स या तपेदिक या उपयुक्त सभी। जो इसमें राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी जल प्रदूषण से होने वाले रोग है। खुरपका और मुंहपका भी जल प्रदूषण से होता है, एंथ्रेक्स भी जल प्रदूषण से होता है, तपेदिक भी जल प्रदूषण से होता है। तो राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो रेंडरफेस्ट डिजीज है वो किसके द्वारा होता है? ये वायरस जनित है या कवक जनित या बैक्टीरिया जनित या पोषण जनित? जो रेंडरफेस्ट डिजीज है वो वायरस जनित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पशु प्लेग रोग की खोजकर्ता कौन थे? ऑप्शन है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, निकोली या डॉक्टर स्वामीनाथन या लुइस पास्चर। तो इसमें राइट आंसर होगा जो निकोली, जो पशु प्लेग की खोज किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो खुरपका और मुंहपका रोग निम्न में से किसके द्वारा होता है? ऑप्शन है metabolic disease, viral disease, bacterial disease या फंगल डिजीज। जो खुरपका और मुंहपका डिजीज है वो वायरल डिजीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो खुरपका और मुंहपका रोग है, ये खुरपका और मुंहपका रोग कौन से पशुओं में होता है? जुगाली करने वाले पशुओं में या सूकरों में या मुर्गियों में या फिर ए व बी दोनों में। जो खुरपका और मुंहपका रोग है वो जुगाली करने वाले पशुओं में होता है और सुकारों में भी होता है। नेक्स्ट राइट आंसर होगा वो डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो रिंडरपेस्ट डिजीज है उसकी सर्वप्रथम खोज कब हुई थी? तो ऑप्शन है 1902 में, 1905 में, 1927 में और उन्नीस सौ सत्तावन में। तो राइट आंसर होगा 1902 में रिंडरपेस्ट डिजीज की खोज की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पशु प्लेग की रोकथाम में वैक्सीन लगाते हैं, मतलब जो पशु प्लेग डिजीज हो जाता है उसकी रोकथाम के लिए कौन सी वैक्सीन लगाते हैं? ऑप्शन है जीटीवी, लेपिनाइजेड वायरस वैक्सीन, पक्षी वायरस वैक्सीन या सभी। तो राइट आंसर होगा इसमें डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीडीपी का पूरा नाम क्या है, मतलब जीडी जीटीवी की फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन है goat tissue bacteria vaccine, Zee television, गवार tobacco virus, goat tissue virus vaccine. तो राइट आंसर होगा गोट टिश्यू वायरस वैक्सीन, मतलब राइट आंसर होगा डी, जो जीटीपी की फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो जीटीपी का टीका सर्वप्रथम किसने खोजा था? ऑप्शन है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, एडवर्ड ने या स्पोलेंजी ने या डॉक्टर समत कुमार ने। जो जीटीवी का टीका खोजा गया था वो एडवर्ड ने 1926 में खोजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो पशु प्लेग उन्मूलन योजना कब चलाई गई थी? ऑप्शन है एक अक्टूबर 1950 में, एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन में, एक अक्टूबर 1960 में, एक अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ में। तो इसका राइट आंसर होगा एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन में पशु प्लेग उन्मूलन योजना चलाई गई थी। पशु उन्मूलन योजना कब चला गई थी? उन्नीस सौ चौवन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जुगाली करने वाला पशु कौन सा है? ऑप्शन है गाय, भैंस, भेड़, बकरी व सभी। तो उपयुक्त आंसर होगा इसमें राइट आंसर होगा सभी। गाय भी जुगाली करती है, भैंस भी करती है और भेड़ बकरी भी जुगाली करती है। तो राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खुरपका और मुंहपका रोग का प्रकोप सबसे अधिक कब होता है? सर्दियों में या गर्मियों में या वर्षा में या बसंत में? जो खुरपका और मुंहपका रोग का प्रकोप सबसे अधिक होता है बसंत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो खुरपका और मुंहपका रोग है वो भारत और दक्षिणी अफ्रीका में किस कारण होता है? एशिया वायरस के द्वारा या एस ए टी वन के द्वारा, एस ए टी टू या एस ए टी थ्री के द्वारा या सभी के द्वारा? तो इसमें राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिल्क फीवर मतलब दूध जवर रोग होता है, वो बैक्टीरिया जनित होता है या फंगस जनित होता है या वायरस जनित होता है या चयापचयीय रोग होता है मतलब मेटाबॉलिक डिजीज। तो इसमें राइट राइट आंसर होगा चयापचयीय रोग होता है मतलब मेटाबॉलिक डिजीज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनिमल मैनेजमेंट के रूप में मतलब पशुपालन प्रबंधन के रूप में निम्न में से कौन सा चरम कीटनाशक के रूप में प्रयुक्त नहीं किया जाता है? ये Agriculture supervisor 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन है iodine, formalin, potassium permanganate permanganate, ethyl alcohol. तो इसमें राइट आंसर होगा जो आयोडीन का प्रयोग मतलब चरम कीटनाशक के रूप में नहीं किया जाता, बाकी सबका चरम कीटनाशक के रूप में प्रयोग किया जाता है। फार्मेलिन का भी किया जाता है, पोटेशियम परमैंगनेट का भी किया जाता है, एथिल एल्कोहल का भी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वे रसायन जो फफूंदी अथवा जीवाणु से प्राप्त होते हैं तथा सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकते हैं, मतलब ये फंगस और जीवाणु से तो प्राप्त होते हैं और माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वृद्धि मतलब सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? तो ऑप्शन है प्रतिजैविकी, जीवाणु प्रतिरोधी, विरेचक या रोगाणुनाशक। जो मतलब सूक्ष्म जीवों की वृद्धि मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वृद्धि को रोकते हैं उसे एंटीबायोटिक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो खुरपका और मुंहपका में खुर धोने के हेतु फुटपाथ में प्रयोग किया जाता है, मतलब किस रसायन का प्रयोग किया जाता है खुरपका और मुंहपका मतलब ये रोग हो जाता है तो उसके खुर धोने में किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है एल्कोहल का, नीला थोथा का या टिंचर आयोडीन का या डिटोल का। तो इसमें राइट आंसर होगा नीला थोथा का प्रयोग किया जाता है खुरपका और मुंहपका में पशुओं के खुर धोने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वे औषधियाँ जिन्हें पशुओं को खिलाने पर दस्त हो जाते हैं, ऑप्शन है रेचक या विरेचक, पीड़ाहारी, एंटीसेप्टिक या जवर रोधी। तो राइट आंसर होगा रेचक व विरेचक, इनको पशुओं को खिलाने पर पशुओं में दस्त हो जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से वमनकारी पदार्थ हैं। ऑप्शन है फिटकरी, नीला थोथा, फिटकरी या सभी। तो इसमें राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी वमनकारी पदार्थ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विष के प्रभाव को कम करने वाली औषधियाँ क्या कहलाती है? अब विष के प्रभाव को, इफेक्ट ऑफ पोजीशन को कम करने वाली औषधि क्या कहलाती है? प्रतिजैविकी, एंटीसेप्टिक, रोगाणुनाशक या प्रतिकारक। तो इसमें राइट आंसर होगा वो प्रतिकारक होगा, मतलब एंटीडोज, एंटीडोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वे रसायन जिसके उपयोग से पशु अचेत हो जाते हैं उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है उत्तेजक, निश्चेजक या संवेदनहारी, गैसहारी या जमलरोधी। तो राइट आंसर होगा वो संवेदनहारी हो जाते हैं। वे रसायन जिसका उपयोग पशु अचेत में कहलाते हैं वो संवेदनहारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से स्तंभक है टिंचर आयोडीन, फिटकरी, अफीम या सभी। तो उपयुक्त सभी स्तंभक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो तारपीन का ऑयल होता है वो किसके प्रयोग में आता है? जो तारपीन का ऑयल होता है वो किस काम होता है? ऑप्शन है मर्दन हेतु, पीड़ाहारी, कर्मीहर या निश्चेतक। तो इसमें राइट आंसर होगा मर्दन के लिए तारपीन का तेल यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नर ऊँट कितने वर्ष की आयु में परिपक्व हो जाते हैं? ये agriculture supervisor 2012 में पूछा हुआ, 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है तीन वर्ष में, चार वर्ष में, पाँच वर्ष में और छः वर्ष में। जो नर ऊँट होते हैं वो पाँच वर्ष में परिपक्व हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैक्ट्रियन ऊँट में कितनी कुबड़ होती है? ये agriculture supervisor 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बैक्ट्रियन ऊँट में एक कुबड़ होती है या फिर दो होती है या चार कुबड़ होती है या कुबड़ होती नहीं है। तो इसमें राइट आंसर होगा जो बैक्ट्रियन ऊँट होती है उसमें दो कुबड़ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पशुओं की आयु की गणना किससे की जाती है? ये agriculture supervisor 2012 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। दांतों की संख्या से, दूध उत्पादन से, शरीर के आकार से या पूंछ की लंबाई से। अब पशु की आयु की गणना मतलब पशु कितना उम्र का हो गया ये गणना किससे की जाती है? तो ये दांतों की संख्या को देखकर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि national research centre on camel कहाँ स्थित है? ऑप्शन है बिचवाल बीकानेर में, रामसर अजमेर में, जोबनेर जयपुर में या अविकानगर टोंक में। जो national research centre on camel है वो बिछवाल बीकानेर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ सत्तासी में, 2000 में या 2020 में या 2012 में या फिर उन्नीस सौ चौरासी में। तो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ चौरासी में राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान संस्थान की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक ऊँटों की संख्या वाला राज्य कौन सा होता है? राजस्थान, हरियाणा, गुजरात व यूपी। तो राइट आंसर होगा राजस्थान में ऊँटों की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में सर्वाधिक ऊँटों की संख्या वाला जिला कौन सा है? वहाँ पे तो राज्य पूछा था, राज्य में तो राजस्थान है, यहाँ पे पूछ रहा है कि राजस्थान में सर्वाधिक ऊँटों की संख्या कौन से जिले में पाई जाती है? बाड़मेर में, उदयपुर में, बीकानेर में या जोधपुर में। तो राइट आंसर होगा बाड़मेर में सबसे ज़्यादा ऊँट पाए जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पशुओं में जो सर्रा रोग की चिकित्सा हेतु उपयोगी दवा कौन सी है? बेरेनिल या टेरामाइसिन, पेनिसिलिन या आवेमिक्सिन। तो राइट आंसर होगा जो पशुओं में जो सर्रा डिजीज होता है ये ऊँट में होता है। सर्रा नामक डिजीज कौन से रोग में कौन से पशु में होता है, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। तो सर्रा रोग होता है वो ऊँट में होता है, तो इसकी मतलब जो जब दवाई है वो बेरेनिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान किस राज्य में स्थित है? ये Agriculture supervisor 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है पंजाब, हरियाणा, राजस्थान व गुजरात। जो केंद्रीय भेड़ और ऊन अनुसंधान संस्थान है वो राजस्थान में है, दोनों, भेड़ भी और ऊन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से भेड़ की कौन सी नस्ल उदयपुर संभाग में व्यापकता से पाई जाती है? मतलब उदयपुर में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। ये Agriculture supervisor 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है चोकला, मगरा, नाली व सोनाड़ी। जो भेड़ की सोनाली नस्ल है, मतलब सोनाड़ी नस्ल है, वो उदयपुर में व्यापकता से पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परजीवियों का म्यूजियम कहलाता है। ये Agriculture supervisor 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो परजीवियों का म्यूजियम गाय कहलाती है या फिर भैंस, बकरी या भेड़? तो राइट आंसर होगा परजीवियों का म्यूजियम कहलाता है वो भेड़ कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बकरी की मादा को अंग्रेजी में किस नाम से पुकारते हैं? ऑप्शन है गिल्ट, नेनी या डोव, वितर या काफ। तो राइट आंसर होगा नैनी व डोव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्चतम प्रकार की गलीचा ऊन भेड़ की किस नस्ल से प्राप्त होती है? ये Agriculture supervisor 2012 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है मारवाड़ी, चोकला, नाली व सोनाली। तो इसमें राइट आंसर होगा चोकला नस्ल है, उसकी गलीचा ऊन भेड़ की प्राप्त होती है, उच्चतम प्रकार की गलीचा ऊन प्राप्त होती है चोकला नस्ल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो भागों में बटा हुआ खुर किस पशु का होता है? ये एग्रीकल्चर 2012 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो घोड़ा का या हाथी का या भेड़ का या जेबरा का। तो दो भागों में बटा हुआ खुर होता है वो भेड़ का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेंट्रल सीप या वुड रिसर्च इंस्टीट्यूट केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये ऑप्शन है मालपुरा अविकानगर टोंक में या फरेर मथुरा में, जोधपुर राजस्थान में, अजमेर राजस्थान में। तो जो केंद्रीय भेड़ ऊन अनुसंधान संस्थान है वो मालपुरा अविकानगर टोंक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि C S W R I ये कहाँ पे, मतलब इसकी स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ सत्तर में या उन्नीस सौ सतहत्तर में। तो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ बासठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक भेड़ों वाला राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान व मध्य प्रदेश। तो सबसे ज़्यादा भारत में भेड़ें पाई जाती है वो आंध्र प्रदेश में पाई जाती हैं। राइट आंसर होगा यहाँ पे ए। ये एक क्वेश्चन और रह गया यहाँ पे कि भारत के कुल ऊन उत्पादन में राजस्थान का लगभग कितना हिस्सा है? पच्चीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत या पचास प्रतिशत। जो कुल ऊन उत्पादन में राजस्थान का चालीस प्रतिशत हिस्सा है।